Hello students, welcome to my YouTube channel. और आज बच्चे हम डिस्कस करेंगे कक्षा नौ की गणित की वर्कशीट नंबर छत्तीस, जो आपकी 25 सितंबर 2020 की वर्कशीट है। इसके अंदर हमारा आज का टॉपिक है क्षेत्रफल और परिमाप। क्षेत्रफल क्या होता है? किसी भी आकृति के नीचे आने वाला क्षेत्र जो होता है उसको हम बोलते हैं क्षेत्रफल, ठीक है। परिमाप क्या होता है कि किसी भी, ये आपको एक आकृति दी है, इसके ऊपर आपने इसकी बाउंड्री बाउंड्री के ऊपर चलना होता है और जितनी आप दूरी तय करते हैं इसकी बाउंड्रीज पे चल के, ठीक है, उसको बोलते हैं इसका परिमाप, ठीक है। पूरा आपने यहाँ यहाँ पे चलना है, ठीक है, इसकी सीमाओं के ऊपर। अब यहाँ पे देखिए, आवश्यक पूर्व ज्ञान है आकृतियों जैसे कि वर्ग, आयत, त्रिभुज और चतुर्भुज की पहचान। ये आपको पता है वर्ग क्या होता है। वर्ग वो जिसके अंदर सारी भुजाएं एक समान होती है, हर एक कोण जो बनता है वो कितने का बनता है, नब्बे डिग्री का बनता है, ठीक है। दूसरा आयत हमने देखा जिसके एक जो होती है लेंथ होती है, एक ब्रेड्थ होती है, और लेंथ इंटू ब्रेड्थ हम जो है वो लेंथ गुणा लंबाई गुणा चौड़ाई उसका एरिया होता है, ये भी हमें पता है, ठीक है। और उसकी जो सम्मुख भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं आयत की। त्रिभुज जिसकी तीन भुजाएं और तीन कोण होते हैं। चतुर्भुज यानी कि जिसकी चार भुजाएं होती हैं, उसमें आपका आयत भी आ सकता है, उसके अलावा कई और भी आते हैं, ठीक है, जिससे आपका वर्ग भी आ सकता है। तो हमारे पास देखिए कि बच्चों आप विभिन्न आकारों की आकृतियों जैसे कि वर्ग, आयत, त्रिभुज और चतुर्भुज के बारे में पढ़ चुके हैं। आयत का जो परिमाप होता है वो दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। क्यों? क्योंकि ये आयत होता है, ये इसकी लंबाई है तो ये भी लंबाई होगी क्योंकि सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, ये इसकी चौड़ाई है तो ये भी इसकी चौड़ाई होगी। मैंने बोला था आपने इसके ऊपर ऊपर चलना है सारी भुजाओं के ऊपर। यहाँ से यहाँ गए, एक बार एल आया, एक बार बी, तो एल जमा बी कितना हो गया, एल प्लस बी, फिर एल आया, एक बार और एल जोड़ दो, फिर एक बार बी और जोड़ दो, तो दो एल प्लस दो बी जो है वो बनेगा हमारा, ठीक है। तो दो हमने बाहर निकाल लिया, लंबाई प्लस चौड़ाई हमारा अंदर बच गया। आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, ठीक है। लंबाई या चौड़ाई के मापक जो होते हैं, अब लंबाई और चौड़ाई को हम या तो मीटर में लेते हैं या सेंटीमीटर में लेते हैं, वो आपका डिपेंड करता है कि आपको क्वेश्चन में क्या दिया है, ठीक है। इसीलिए जो परिमाप है ना उसकी आकृति की बाहरी सीमा की कुल लंबाई होती है और इसको भी हम मीटर और सेंटीमीटर में लेते हैं। यानी कि ये आपको आकृति दी है ना, आपने इसके अंदर नहीं जाना, इसकी बाहर बाहरी सीमा सीमा के ऊपर रहना, चक्कर लगाना है, ठीक है। सो उसके बाद में है जब आप एक पूरा चक्कर लगा लेते हो तो कितनी दूरी आप तय करते हो वो उसका परिमाप होता है। वैसे ही अगर हम बात करते हैं क्षेत्रफल की, तो क्षेत्रफल को वर्ग मीटर और वर्ग सेंटीमीटर में लिया जाता है क्योंकि क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, जैसे आपको दिया हुआ है। तो एक लंबाई वाला मीटर और एक चौड़ाई वाला मीटर दोनों गुणा होंगे तो मीटर गुणा मीटर क्या बन जाता है, मीटर का वर्ग बन जाता है, स्क्वायर बन जाता है, ठीक है। अब हम त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं तो हमारे पास होता है हाफ, यानी कि हाफ गुणा लंबाई ऊंचाई गुणा आधार, ठीक है, ये होता है। तो जब हम क्या करते हैं, एक समकोण त्रिभुज की बात करते हैं ना, जैसे ए बी सी हमें दिया हुआ है, जिसमें ए बी जो है वो हमारा आधार है और बी सी जो है वो हमारी ऊंचाई है, ठीक है। तो आपने आधार और ऊंचाई की जगह पे वैल्यूज डालनी है, मान रखना है, तो हाफ ए बी गुणा बी सी हमारे पास क्या आ गया, एक समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल आ गया। जब तक हम बात करते हैं समकोण त्रिभुज की तो आपने इस फॉर्मूला के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करने होते, कोई परिवर्तन नहीं करने होते। पर जब हम आ जाते हैं या तो एक समद्विबाहु त्रिभुज के ऊपर या एक समबाहु त्रिभुज के ऊपर, तो हमारे पास ना ऊंचाई नहीं होती, हमारे पास सिर्फ भुजाएं दी होती हैं। तो हम क्या करते हैं, उसको किसी भी एक शीर्ष से लेके एक जो है वो लंब दूसरी सामने वाली भुजा के ऊपर खींच लेते हैं और पारा पाइथागोरस प्रमेय लगाकर उस जो लंब है वो निकाल लेते हैं। जैसे डी जी का वर्ग किसके बराबर है, डी ई का वर्ग माइनस ई जी का वर्ग, तो सौ का वर्ग माइनस पाँच का वर्ग, सौ माइनस पच्चीस यानी पिचहत्तर का वर्ग, तो डी जी आ गया हमारा पाँच वर्गमूल तीन सेंटीमीटर। तो इसी तरह हम अगर क्षेत्रफल निकाल लेंगे तो अब ऊंचाई हमारे पास है और लंबाई अब जो है वो आपने लेनी है, तो वो आप ले सकते हो इसकी, यानी कि आधार आपने लेना है तो आधार आपका पाँच पाँच यानी कि दस हो गया, तो यहाँ पे दस और ये हमने लिख दिया, ठीक है। कैलकुलेट करोगे आपके पास जो क्षेत्रफल है वो आ जाएगा पच्चीस वर्गमूल तीन सेंटीमीटर का स्क्वायर। वैसे ही अगर हम समद्विबाहु त्रिभुज की बात करते हैं तो वहाँ पे हमारे पास क्या होता है कि दो भुजाएं बराबर दी होती हैं। वैसे ही जैसे हमने पिछले में किया, आपने एक लंब खींचना होता है ऊपर वाले शीर्ष से लेके नीचे वाली सम्मुख भुजा के ऊपर, और पाइथागोरस प्रमेय लगा के आप उसकी ऊंचाई जो है वो निकाल सकते हो, जो हमारे पास तीन सेंटीमीटर आई है, उसको आपने इसके अंदर पुट कर देना तो आपके पास उत्तर आ जाता है, ठीक है। इसके लिए अब जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है इसके लिए आप एक फार्मूला और भी यूज करते हो, वर्गमूल तीन बटा चार ए स्क्वायर। ए आपकी क्या बराबर भुजाएं हैं, तो आपको सिर्फ ये दस सेंटीमीटर है ना, ये पुट करने की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी और कुछ भी नहीं करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो हम जो सॉल्व करेंगे वो इससे करेंगे, क्योंकि पेपर में आप कुछ भी लिख लो ना, कैसे भी कर दो चलता है आपका काम, जरूरी नहीं है उसी फॉर्मूला से, उनको क्षेत्रफल से मतलब है, तो कोई भी आपका गलत नहीं करेगा अगर आप इस फॉर्मूला से भी करते हो। तो मैंने थोड़ा सा स्टडी करके आप लोगों के लिए आसान चीज़ निकाली है, क्योंकि पहले एक बार ऊंचाई निकालो फिर वापस जाओ फिर फार्मूला में पुट करो तो थोड़ा उल्टा काम होता है। हाँ करना है तो आप इससे कर सकते हो, पर आसान तरीके से मैं आपको बता देती हूँ कि इससे कर लो, ठीक है। अब उसके बाद में देखो, यदि हमें एक विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना हो, हमने समकोण त्रिभुज ले लिया, हमने समद्विबाहु त्रिभुज ले लिया, हमने समबाहु त्रिभुज ले लिया, पर एक विषमबाहु त्रिभुज भी तो होता है, उसका एरिया क्यों नहीं निकाला, उसका क्षेत्रफल क्यों नहीं निकाला? क्योंकि देखो विषमबाहु त्रिभुज जिनकी तीनों भुजाओं की लंबाई हमें ज्ञात है परंतु ऊंचाई ज्ञात नहीं है, परंतु हम उस इसकी ऊंचाई ज्ञात करने का कोई संकेत नहीं मिल रहा है कि कैसे हम करें, क्योंकि टेढ़ी मेढ़ी भुजाएं हैं, कोई बराबर है नहीं, तो पता नहीं लग रहा है। तो ऐसा करने से का प्रयत्न कीजिए, ठीक है। अगर हम नहीं निकाल सकते तो हम क्या करेंगे, इसको अगली वर्कशीट में देखेंगे और यहाँ पे हम हीरो सूत्र जो है उसका प्रयोग करेंगे विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए, ठीक है। सो उसके बाद में चलते हैं क्वेश्चंस पे। सो क्वेश्चंस, ये वाला क्वेश्चन हम इसी फॉर्मूला से करेंगे, अंडर रूट तीन बटा चार ए स्क्वायर से। आप चाहो तो ऊपर वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो, और इसके भी दो फॉर्मूला है, मैंने दो अलग अलग मेथड से आपको सॉल्व करके दिया है, जो आपको अच्छा लगता है आप उस मेथड से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। सो चलते हैं, मूव करते हैं सॉल्यूशंस के ऊपर।
तो बच्चे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, उस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसकी प्रत्येक भुजा 12 सेंटीमीटर है। समबाहु कौन सा होता है? जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है। सभी का मान कितना होता है? तीनों भुजाएं बराबर होंगी, ए, ए और ए। तो हमें ए की वैल्यू दी हुई है 12 सेंटीमीटर। समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है अंडर रूट यानी कि वर्गमूल तीन बटा चार ए का वर्ग। तो ए हमारे पास भुजा की लंबाई है, वो हमें 12 सेंटीमीटर दी हुई है, तो ये हमारे पास बन गया ए बराबर वर्गमूल तीन बटा चार और गुणा में 12 का वर्ग। 12 का वर्ग कितना होता है? 144, तो 144 हमने लिखा। अब 144 को नीचे वाले 4 से हम काटेंगे तो हमारे पास आएगा 36 उत्तर, ये हमने 36 लिखा, तो हमारे पास एरिया आ गया 36 वर्गमूल तीन। आप इसको यहाँ पे छोड़ोगे तो भी आपका गलत नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप इसको सॉल्व कर सकते हो तो आप इसको सॉल्व कर लें, वो आपका आएगा एरिया 62.35 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। उस समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसकी समान भुजाएं 10 सेंटीमीटर और तीसरी भुजा 16 सेंटीमीटर है, यानी कि दो भुजाएं आपको समान दी हुई हैं। अगर आपका कोई ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज होता है तो यहाँ पे ए बी बराबर ए सी होती है आपकी, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ए बी बराबर ए सी आपको 10 दी है, ये भी आपको 10 दी है, ये आपको 16 दी है। हमने क्या करना है, ए से एक परपेंडिकुलर एक लंब जो है इसके ऊपर बना लेना है। इधर भी 8 होना चाहिए, इधर भी 8 होना चाहिए। यहाँ से पाइथागोरस प्रमेय लगा के हम इस लंब की लंब का मान निकाल लेंगे। तो ए डी हमारे पास क्या होगी, ऊंचाई होगी। पाइथागोरस प्रमेय क्या बोलती है, ए बी का square is equal to A D square plus B D का वर्ग या स्क्वायर जो भी बोलो आप, ठीक है। अब ए बी हमें 10 दिया है, बी डी हमें 8 दिया है, तो 10 का वर्ग बराबर ए डी का वर्ग प्लस 8 का वर्ग। 10 का वर्ग 100 होता है, 8 का 64, तो 100 माइनस चौंसठ किसके बराबर आ गया, ए डी के वर्ग के। ए डी का वर्ग आता है 36 के बराबर और ए डी कितना आएगा, 36 का वर्गमूल, 36 का वर्गमूल हमारे पास होता है 6, तो ए डी आ गया हमारे पास 6 सेंटीमीटर, तो ऊंचाई कितनी है, 6 सेंटीमीटर, ठीक है। अब उसके बाद में देखिए समद्विबाहु त्रिभुज क्षेत्रफल कितना होता है, तो समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ए वो होता है हमारे पास हाफ, यानी कि हाफ गुणा बी गुणा एच। बी हमारे पास है 16, एच हमारे पास है 6 जो हमने अभी निकाला, यहाँ पे पुट किया, इस 2 से इस 8 16 को काटा तो 8 बन गया, तो हमारे पास क्षेत्रफल आ गया 8 गुणा 6, 8 गुणा 6 का मतलब क्या हो गया, आठ छः के अड़तालीस, तो 48 सेंटीमीटर का स्क्वायर। उसके बाद में दूसरा मेथड आप यूज कर सकते हो, हमें बी दिया हुआ है, बेस दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर और बराबर भुजा ए दी हुई है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, आधार दिया हुआ है और बराबर भुजाओं का मान दिया हुआ है। एक फॉर्मूला और होता है, वो होता है हाफ वर्गमूल ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग बटा चार गुणा बी।
यहाँ पे आप ए और बी और बी का मान पुट कर दें। जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास देखो ए कितना था 10, यानी कि 10 का वर्ग माइनस बी कितना है यानी 16, 16 का वर्ग बटा 4 और गुणा क्या हो रहा है 16, ठीक है। तो 10 का वर्ग होता है 100, 16 का वर्ग होता है 256 बटा चार, दो सौ छप्पन को काटा तो चौंसठ रह गया, 16 वैसे का वैसे, 100 भी वैसे और आधा भी हाफ भी वैसे का वैसा। तो 100 में से चौंसठ गए कितने बच गए 36, तो 36 का वर्गमूल गुणा 16, 36 का वर्गमूल होता है 6 गुणा 16 और गुणा हाफ पड़ा है। इस 2 से इसको काटेंगे कितना बचेगा 8, ठीक है। हमने इसको 8 को काटा तो क्या रह गया 6 गुणा 8, इसको गुणा करोगे तो कितना आएगा 48 सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। सो ये आ गया हमारा दूसरे मेथड से उत्तर। तो आप दोनों में से कोई भी लगा लें आपका उत्तर सही होगा। ये यहाँ से देख लें आधा, ठीक है। उसके बाद में मैं आपको पहला मेथड दिखा देती हूँ। पहला मेथड था ये हमारे पास, इसका आधा पार्ट ये है, उसके बाद में इसका आधा पार्ट ये रहा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं पहले क्वेश्चन की, तो पहला क्वेश्चन हमारे पास ये रहा, ठीक है। इसी के साथ हमारी वर्कशीट यहाँ पे ख़त्म होती है।